दोस्तों हम लोग आज delay analysis in network topology design या फिर delay analysis क्या होता है इसके बारे में हम लोग देखेंगे या फिर बात करें delay की तो delay actual में है क्या तो अगर दोस्तों अगर हम delay की बात कर रहे हैं तो मतलब कि जो total time sender से receiver तक data को पहुंचने में लग रहा है उसी को हम delay कहते हैं जैसा कि देखें यहां पर थियोरी में लिखा भी हुआ है इन network topology delay refers to total time consume during message transferring from sender to receiver यानि कि sender से receiver तक message को transfer होने में जो time लग रहा है उसी time को हम क्या कहते हैं delay analysis या उसी को हम delay कहते हैं और वो कितना time लग रहा है इसको analysis करने में जो उसको किस तरीके से हम find कर रहा है बच्चो वही आपका हो जाता है क्या कहते हैं delay analysis यानि बात समझने की करना है ठीक है तो उसके लिए जो सारे procedure हम apply कर रहा है उसी को हम कहते हैं delay analysis ठीक है तो दोस्तों यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि चार टाइप के डिले है आपको मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहां पर डिले कितने टाइप के है चार टाइप के आपका एक प्रोपागेशन डिले है जो यहां पे इस concept में है एक आपका transmission डिले है एक आपका no delay या processing डिले है और एक आपका क्यूंग डिले है तो चार टाइप के डिले हैं आपकी की стен डिले का क्यूंग डिले और processing डिल तो बात करें अगर क्यूंग कहीं न कहीं, कहीं यह भी शॐइन करते हैं तो चुकि यह भी इफक्ट करते हैं पैकेट को थोड़ा सा कंज्यूम करते हैं तो इसलिए इनको भी रखा गया गया है लेकिन इनको calculate करने का कोई खास मतलब की कुछ खास नहीं है क्योंकि यह exact कभी भी processing delay और queuing delay जो है वो exact calculate नहीं हो पाता तो चलिए पहले हम समझते हैं कि यह propagation delay, transmission delay, processing delay और queuing delay है क्या ठीक है दोस्तों तो अगर हमें इसको समझना है तो हम सबसे पहले आपको मैं यह screen share कर रहा हूँ यह screen आपको दिख रही होगी तो देखिए दोस्तों यह आपको दो नूट दिख रहा है और इसको ध्यान से समझेगा क्योंकि आगे के जितनी भी question है उसमें हमें कहीं न कहीं यह propagation delay, queuing delay, processing delay और आपका यह transmission delay इनको हमें discuss करना पड़ता है हमें देखना पड़ता है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अगर आपको यह figure देख पा रहे होंगे तो इस figure को देखने के बाद आपको समझ में आ रहा होगा कि यह दो machines है यह packet है जो एक sender side से receiver side की तरफ ट्रांसफर किया जा रहा है अब अगर हम बात करें कि अगर यह sender side से receiver side की तरफ ट्रांसफर किया जा रहा है तो देखिए कि इसमें यह जो हम charge delay की बात कर रहे है तो चार टाइप का जो delay है वो कहां कहां पर इंटर्डूस हो रहा है यानि कि हम कहां पर कहेंगे transmission delay कहां पर कहेंगे हम propagation delay कहां पर हम कहेंगे queen delay और कहां पर हम कहेंगे processing delay जैसे कि यह देखिए आप सबसे पहले कि जो sender side से आपको machine पर दिख रहा होगा कि sender side से जैसे कि ये sender है और sender side से जो packet जो है जब निकल रहा है आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे पर कि शुम कि जी ये sender side है ये receiver side है और आप देख रहा हैं कि sender side से जैसे ही हम packet को send कर रहे है तो जो time sender की machine से निकल के और उस link पे, जिस link के थुरू वो आगे receiver तक जा रहा है, बात समझेगा, sender की machine से निकल के, और particular उस link के point पे पहुच रहा है, जिस link के थुरू वो receiver तक जा रहा है, तो ये जो time है, इस time को हम कहते हैं transmission delay, और उसको t, small t, इस तरीके से denote किया जाता है transmission delay को, ठीक है? बात समझेगा, sender की machine, sender की machine से, जब हमने कोई send, कुछ more data send किया, तो machine से निकल के, particular उस link पे, जिस link के थुरू वो receiver तक जाएगा, तो ये जो time consume हो रहा है, इस time को हम कहते हैं transmission delay, ओके दोस्तों, उसके बाद से, फिर, जब ये link के एक end पे पहुच गया, और उसके बाद, वो यहां से लेगे, suppose कि ये जद दूरी है, ठीक है ना, दूसरे receiver तक, तो ये जो beach में जो travel कर रहा है, यहां से लेके, एक end से लेके, link के दूसरे end तक, तो link के जो दूसरे end पे end तक, जो मतलब कि travel कर रहा है, तो इसको travel करने में, इस beach की दूरी को जितना time लगता है, उस time क इसको हम क्या क्याते हैं प्रोपागेशन डिले जिसको हम T, small P से दिनोट करते हैं ठीक है ना फिर समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है लिंक जो यह लिंक दी हुई है इस लिंक के एक साइड से लेकर एक इंड से लेकर लास्ट इंड यानी दूसरे इंड के तक पहुचने में जो टाइम लग रहा है बाद समझ जो टाइम लग रहा है उस टाइम को हम क्या कहते है और इसको हम P P से दिनोट करते हैं तो अगर एक से जादे तो एक टाइम में सारे पैकेट को तो रिसीब कर नहीं पायागा, तो वह सारे पैकेट जो है क्या है मसीन के बुफर में एक क्यू बना के लगा, मतलर एक लाइन में खड़े हो जाएंगे, कि एक डाटा धीरे से उठके मसीन के अंदर जाएगा, बास समझेगा, यहां पर अग इस तरीके से एक एक पैकेट जो है वो मसीन के अंदर जाएंगे तो समझने वाली बात क्या है कि यह जितना टाइम जो है लगए लगए मतलब एक मसीन को वेट करने में एक पैकेट को जितना टाइम वेट करने में लगेगा कि अब वो इस क्यू से निकल के पर्टिकुलर मसीन के अंदर जाए, ठीक है N तो जो क्यूंगा जेतना टाइम लग रहा है जनी वेट करने में जितना टाइब लग रहा है शुर्टो बास समझेगा वेट करने में उसे जितना टाइम लग रहा है उस वेटिंग टाइम को हम क्या कहते है क्योंग म्याइ कर अपनी नंबर आएगा इसे पेस्ट को अपनी वरी आने का इंतसार करना पड़ेगा तो इनतजार करना अपर इंत परूं को क्या क्या कहते हैं क्युइंग दिले धीके अब लास्ट में आती है प्रोसेसिंग डिले का मतलब्स पेकेट को जिसका नंबर आ गया अभ उस पेकेट को वह उठा के वापस शुग के अंदर डाल रहा है तो यह प्रोसेसिंग है तो अब इस मसीन के निकाल के पर्टिकुलर उस मसीन तक पहुचाने में जो टाइम लग रहा है उसी को हम क्या कहते हैं प्रोसेसिम डिले ठीक है और इस प्रोसेसिम डिले को हम T इसमाल एंसर डिनोट करते हैं अब होप सो आपको यह बात समझ में आई होगी क्योंकि यह चीज आपके दिमाग में हमेसा होनी चाहिए तब ही आप नुमेरिकुल को सही से सॉल्व कर पाएंगे ठीक है तो क्या सेंडर की मसीन से पैकेट को निकल के पर्टिकुलर उस लिंक त मकलत थाल रहा है से जोद्गें गए पैकेट के एक इंड से दूसरे इंड तक जाने में जितना टाइम लग रहा है बच्चों उस टाइम को हम पर्टिकुलर इंड पर पहुच गया और वहां पे और सारे packet भी पहुचे हुए हैं तो वहाँ पे एक Q Q है और उस Q में वो अपनी time का बेट कर रहा है तो particular एक packet को अपनी बारी का इंतजार करना पड़ रहा है और जब उसकी जितनी देर वो इंतजार कर रहा है अपनी बारी का तो उसको हम क्या कहते हैं क्यों गिले और जब एक बार उस सबसे पहली बात कि हम Processing Delay और queuing Delay इन दोनों को मेजर Most Time पर नहीं करते हैं दोस्तों कि आपको मैं बता दूं कि क्यों कि क्यों कुएंग डिले और processing delay यह machine की स्पीड के ऊपर डीपेंड करता है कि मशीन का मतलब कि जो प्रोसेसिंग स्पीड वो कितनी अच्छी है जितनी अच्छी होगी जितनी फास्ट होगी उतना तेजी से वो क्यूं से पैकेट को सिस्ट करके मसीन तक पहुंचायेगा बात समझेगा चुकि यह ऐसा नहीं है कि यह दुनी जो प्रोसेसिंग इस पीड की बात कर रहा है जिसको अम ट्रांस में इस सेहां तकाने में अभ मसीं की प्रोसेसिंग की अच्छी होगी उतना तेजी से वह यह रखेगा लेकिन चुकि यहां पे एक तरीके से मेजर कर सकते हैं कि पार्टिकुलर जो है कितना टाइम ले लेकिन चुकि ये receiver side की machine है इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है तो इसलिए हम कभी receiver side पे ये जो queuing delay और processing delay हो रहा है इसको हम major नहीं करते हैं ठीक है ना processing delay हमिशा machine के कितना तेज काम कर रहा है कितना fast काम कर रहा है ये उसके उपर depend करता है और अगर बात करें queuing delay की दोस्तों receive किया जाएगा लेकिन अगर process की speed जितनी धीमे होगी तो क्यू में wait करने का time है वही particular हर पैकेट का बढ़ता जाएगा तो इसलिए हम इन दोनों को measure नहीं करते हैं कहीं कहीं हम approx queuing delay को measure करते हैं लेकिन processing delay को कहीं भी measure नहीं करते हैं ठीक है ना तो होक्स आपको इतनी चीज करके निकालना होगा फिर आपको प्रोपागेशन डिले करके निकालना होगा और आपको processing delay यानि कि चारो को जब आप निकाल के add कर लेंगे तो वही आपका total delay होगा लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो आपका प्रोपागेशन डिले है और प्रोपागेशन डिले है यह मसीन की स्पीड पे होता है इसलिए हम बराबर इसको आप लिखेंगे फर्मूला में चारो को और प्रोपागेशन डिले की जगह पे आप क्या पूट कर देंगे 0 ठीक है ना यानि आपका जो ट्रांस्मिशन डिले और आपका जो प्रोपागरिशन डिले निकला है वही आपका टोटल डिले हो जायेगा इका ना देखिए यहाँ पर नोट करके लिखा हुआ है कि टीक्यू एंड टीपी आर यानी की प्रोसेसिंग डिले अर नोट इवैलिवेट बिकास दीज आर नहीं इसा निये कि दीज आर कम चैब कर्णर करता है और दूसरा क्यालिका वैनोट क्यूं डिले और यान्ट बोट रिले इस बेस्ट आल प्रोसेसर देण बी कॉंट इर डिज नॉर्स। करता है तो मतलब क्या है कि वो फैकेट को कीwest say vílle को और अगर वो यो निकाले 20 लिए अगर वर करता है प्रोसेसर तो फैकेटोप जो कंडीशन मेरिं GardRay Ma मैं철 दिपने ए हंब एफ करके हम total delay calculate कर लेते हैं दोस्तों ठीक है अब चलिए आपको कुछ numerical के थुरू हम दिखाने की कोसिस करते हैं और बताते हैं कि transmission delay और packet delay किस तरीके से calculate किये जाते हैं दोस्तों ठीक है तो आये देखते हैं सबसे बात पहले हम बात करें कि स्वारी हम सबसे पहले transmission delay की बात करेंग सेंडर साइड में जो computer की machine है वहां से packet जो है निकल रहा है और link तक पहुच रहा है यानि machine से निकल के particular इस link तक पहुच रहा है जिस link के थूँ वो कहा जाएगा receiver side तक तो उसको देख उसको उसमें जितना time लग रहा है उसी को हम क्या कह रहा है आपका transmission delay तो जैसा कि देखि by increasing the data rate of the link line it can also be reduced by limiting the size of frames ठीक है ना तो अगर हम देखिए तो time taken by frame to come out for transmitter transmitter मतलब कि machine से निकल के link तक आने में जहां से वो ट्रांस्मिट हो सकता है ठीक है ना यही आपका transmission delay है तो और यह डिपेंड किसमें कर रहा है कि link पे packet के length पे packet कितना बड़ा है और उसकी bandwidth machine की कितनी अच्छी है ठीक है ना जो line है उसकी bandwidth कितनी अच्छी है तो इसी लिए जो transmission delay है उसका जो फार्मूला बनाए गया है TT is equal to L upon B L जैसा कि यहां लिखा हुआ है where TT है transmission delay L क्या है frame size यानि कि वो जो frame जो जा रहा है और B क्या है data rate और bandwidth ठीक है ना तो जब भी आप transmission delay निकालेंगे और numerical में अगर आप देखेंगे तो आपको क्या दिखेगा आपको कहीं ने कहीं packet की length दिखेगी ठीक है ना उसके बा bandwidth कर देंगे तो जो भी value मिलेगी वो आपका transmission delay होगा याद करने वाली दोस्तों बात यह है कि चुकि यह transmission delay है यानि कि time है तो जो इसकी value आएगी calculate करने के बाद वो भी second में ही होगी दोस्तों ठीक है ना यानि कि time का जो unit होता है minute second, microsecond, minute समझ रहा भी नहीं तो यह उसी के अंदर उसकी value होगी उसके बाद से transmission delay के बाद फिर क्या आपका आता है propagation delay अब propagation delay को हमने क्या देखा था कि एक इंड पे जब packet पहुच गया और जिस link के थुरू उसको दूसरे इंड पे जाना है तो जो उसमें travel करने में यानि एक machine के एक इंड से दूसरे machine के इंड तक travel करन में जो आपको time लग रहा है वो time आपका क्या बन जाता है propagation delay तो यह जो propagation delay है जैसा के लिका propagation delay cannot be reduced as it depends upon distance between transmitter, receiver and velocity of signal तो कहने का मतलब क्या है कि by propagation delay दो चीज़ों कि कि कितनी लंबी दूरी है जिसमें उस frame या packet को travel करना है और उस link की velocity क्या है कि वो कितनी तेजी से जा रहा है मतलब क्या अगर frame का size बढ़ा होगा sorry अगर distance जो है वो जादे होगा तो time जादे लगेगा ठीक है न और अगर link की speed velocity तेज होगी तो उसको time कम लगेगा बात समझेगा तो एक तरीके से कहें कि यह जो तो distance है यह direct proportional है और जो velocity है वो indirect proportional है तो कहने का मतलब का है कि अगर propagation delay की बात करें तो distance upon velocity इसलिए कि distance जादे होगी तो time जादे लगेगा लेकिन अगर velocity तेज होगी तो time उतना कम लगेगा तो इसलिए प्रोपागेशन डिले को हम जब भी कल्किलेट करते हैं तो उसका formula क्या होता है D upon V where D is जैसे कि यह लिखा हुआ है कि Tp is a propagation delay D मतलब distance and V मतलब velocity तो आपको दोस्तों मेरे ख्याल से समझ में आगा होगा किस तरीके से transmission delay और प्रोपागेशन डिले को calculate किया जाता है transmission delay यानि कि length upon bandwidth और propagation delay यानि कि distance upon velocity ठीक है दोस्तों उसके बाद से processing delay, queuing delay आप इसमें पर देख सकते हैं कि यह चुकि machine के processor के उपर करता है receiver side की इसलिए इसको calculate नहीं किया जाता है कहीं कहीं एप्रॉक्स क्यूइंग delay को calculate किया जाता है लेकिन नॉर्बली इसको calculate नहीं किया जाता है दोस्तों इक क्योंकि वो transmission delay is यानि कि अगर जैसा कि दिया हुआ है कि packet की length आपको कितनी दी हुई है 1000 bits और अगर हम बात करें कि bandwidth की तो 1 kbps अब दोस्तों यहां पे जो सबसे ध्यान देने वाली बात होती है कि कि सभाग देने तो सबको आता है divide करना लेकिन confused आदमी होता है bit और white में तो आपको सबस 1024 bit का क्या होता है कि कुछ नहीं 8 bit का 1 byte होता है और 1024 byte का 1 kbps होता है तो चुकि यहां पर यह value कितनी दी हुई है bit में दी हुई है इसको ध्यान रखिएगा और जब भी kilo bit लिखा होगा तब तो वह bit होगा यानि 1000 bit इस चीज़ को आप लोग हमेशा याद रखेगा कभी भी अगर kilo bit लिखा हुआ है तो मतलब वह होगा 1000 bit ठीक है ना लेकिन कभी भी अगर kb लिखा हो केवल kb तो kb का मतलब होता है kilobyte यानि कि अगर kilobyte लिखा हुआ है तो वह क्या बन जाएगा 1024 इस चीज़ में confused मत होईएगा kilobyte लिखा है तो मतलब 1000 bit kilobyte लिखा है जिसको हम kb भी कहते हैं तो मतलब 1024 byte 1024 byte ठीक है ना तो इसमें आप लोग confused मत होईएगा अब जये इसको calculate करें देखते हैं हम्मोग अघर हम calculate करने की बात करें दोस्तों देखिए 2 तरीके सरे में नहीं या पर लिखा होँगा है इसको मैंने kilobyte माना है और एक बार मैने kilobyte माना है मैं बस confusion दूर करने के क्रेंए युए लिखा ओगा किलो बीट पर सेकंड होता है और केवल के भी लिखा वहता है तक इबआइच Charles और फिररत केवल केस्जा नहीं दखते हैं उसके आगे पी एज नहीं लेंगे तो हम उसको किलो बाइट पढ़ेंगे तो इस चीज को अपने दिमाग में हमेशा रखिएगा, कभी भूलिएगा मत, तो अब यहाँ पर देखते हैं, अगर हम यह किलो बाइट पर सेकेंड है, और यह 1000 बिट है, तो चुकि लेंथ अपान बैंडवीथ है, तो लेंथ आपका क्या हो गया, 1000 बिट, ठीक है न, और यह किलो बिट पर सेकेंड, तो किलो बिट पर सेकेंड है, तो हमें पता है, किलो बिट है, तो किलो बिट का मतलब 1000 हुगा, यानी 1000 अपान सेकेंड, यह सेकेंड जो है, वो ऊपर चला जाएगा, यह दोनों बिट है, बिट और बिट आपस में कट जाएंगे, जैसे कि यहाँ प कि length kb में है अब समझेगा और bandwidth क्या है 1000 bit per second यानि kilo bit ना लिखके यहाँ पर क्या लिख दिया 1000 bit per second और यहाँ पर क्या लिख दिजिया kilo bit, sorry kb लिखा हुआ है मतलब kilobyte हुआ उसका तो जब अगर यह kilobyte लिखा हुआ है और यहाँ पर आपको 1000 bits लिखा हुआ था तो चुकि यह kilobyte लिखा हुआ है तो kilobyte में हमें पता है कि kilobyte का मतलब क्या होता है कि 1024, एक kilobyte का मतलब क्या होता है 1024, clear है और 1024 क्या होता है byte होता है दोस्तों ना कि bit होता है, एक kilobyte यानि कि 1024 byte यही उसका मतलब होता है तो हमारे कहने का मतलब क्या है कि अगर यहां पर kb लिखा हुआ है तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक kb में क्या होगा एक 1024 byte तो 1024 byte और इंटू चुकि एक byte में 8 bit होता है इसलिए इंटू अगर हम 8 कर दें उसमें तो यह जो byte है वो किसमें convert हो जाएगा bit में दोस्तों किसमें convert हो जाएगा bit में और upon 1000 क्योंकि bandwidth इसकी कितनी दिवी है 1000 bit per second ठीक है न तो वही यहां पर bit upon second लिखा जाएगा और यहां पर bit लिखा जाएगा ठीक है न दोस्तों तो bit से bit कर जाएगा second ऊपर चला जाएगा और इन दोनों में जब हम divide करेंगे तो 8.192 हमारा answer आएग छी का नव तो आको समझे में आ जाएगा दुस्तों जो में कंफियोसर होता है हमें किवी में केवी PS में यद फ्रम लेक में होता है तो हमे यह ध्यान देना पड़ेगा सबसे पहले दोस्तों फिक कहा पर क्या कहते है किलो बिट लिखा हुआ है कहां पर किलो बाइट लिखा हुआ है ठीक है ना और यह कैसे पता चलेगा ध्यान से सुनिए हमेशा पढ़िए कि पहले किलो बिट लिखा है कि किलो बाइट लिखा है अगर केवल किलो बिट लिखा होगा तो मतलब वो केवी में होगा लेकिन अगर वही kbps लिखा हुआ है, तो मतलब कीलो bit पर सेकंड है वो, ना कि byte है, तो जब kbps लिखा हुआ हुआ, is kilo bit पर सेकंड, और केवल kb लिखा है, तो मतलब kilo byte, जब kilo bit होगा, तो मतलब 1000 इसकी value होगी, और गिलो byte होगा, तो उसकी value 1024 byte होगी, और उस बाइट को जब 1024 बाइट को अगर हमें बिट में convert करना होगा तो हमें पता है कि एक बाइट में 8 बिट होता है तो उस 1024 में इंटू 8 कर देंगे तो आटोमेटिक जो है वो बिट में convert हो जाएगा ठीक है न तो इन चीजों का हमें विशेज ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है अब देखिए एक और हम एक्जामपल आपको इसी से लेके दिखाते हैं यह देखिए लेंथ हापका एक किलो बीट है ठीक है न यहाँ पर क्या है वन थाजंड बीपियस जो लिखाव बिट पर सेकेंड तो यहाँ पर एक पॉइंट से उसको पॉइंट में देखिए टाइम को हम कोसिस यह करते हैं कि ना वो पॉइंट में हो ना वो निगेटिव में जाए ठीक है न तो पॉइंट से हटाने के लिए हम इस जो सेकेंड है इसको हम किसमें बदल सकते हैं आप बताईए मिली सेकेंड में माइक्रो से सब्सक्राइब कर देंगे इसको अब चली मैं आगे बताता हूं लेकिन एक सी समय से याद रखेगा कि टाइम को कभी भी पॉइंट में मत रखिएगा कोसिस यही करिएगा अगर इतना पॉइंट सेकेंड लिग देते हैं तो हां कोई गलप नहीं कहेगा लेकिन एक मानना है कि पॉइंट को मिलि या माइक्रो में सैका अगर यहाँ पर इसको क्या करेंगे Q2 सपो में क्मौप कर मिलिये माईकड करें इसको हम प्लस में करेंगे मतलब कि पॉइंट से हटाने की कोसिस करेंगे, अगर पॉइंट से हटाएंगे तभी जाकि यह आमारी वैल्यू सही मानी जाएगे, अब मैं कुछ चीजे और आपको यहां पर ध्यान दिलाना चाहता हूं, थोड़ा साथ ध्यान से देख लिएगा, कि जसका कि यहां लिखा है कि मैं जो मैंने के भी और बैंडिवीघ वाली जो बिट वाली बिट पर सेकंड की की बात की बात की, मैं उसकी बात कर रहा हूं, कि 1 खीलो बाइट का मतलब क्या होता है, धटे शाबद सेकंड का होता है? और जोडन टा। आज़लो टूर 1024 हिसा हम उनन्हें, समझ रहा है एक थाउजेंट ट्वंटीफोर बाइट जो होता है वो क्या बन जाता है तो उसी तरीके से अगर इसको दो बर हम मल्टिप्लाई कर दे तो वो क्या बन जाता है iọn 되지 तो अगर हम यहां बैंड वीट को देखी है तो यहां पर किलों में है तो टो टेन की पावर थए हो वाद अगर डौबार सपबल्यक कि अगरम बात करें तो मैंने बताया प्रोपागेशन जेले जो होता है और इंवर्स प्रोपोर्शनल तू विलॉसिटी होता है इसलिए हम टीपी इकल टी अपॉन बी करते हैं विलॉसिटी आफ लाइट हम इसा याद रहके का 3 इंटू 10 की पावर 8 मीटर पर सेकेंड होती है ठीक है न और फाइबर आप्टिक सेवंटी परसेंट होती है यहनी लाइट के स्पीड के 70 परसेंट का मतलब क्या होता है कि 0.07 का अगर मल्टिप्लाइट कर दे विलॉसिटी आफ लाइट में तो हमें फाइबर के बल्की अप्टिकल फाइबर के बल्कि बलूसिटी का पता चल जाएगा जो कि 2.1 इंटू 10 क तो अब देखिए अब यहां पर क्या है कि आपको यहां पर प्रोपागेशन डिले निकालना है तो देखिए डिस्टेंस आपके अब के कहता है कि फाइबर आप्टी केवल है ठीक है डिस्टेंस आपकी दी हुई है देखिए two into one km किलो मीटर में इसकी डिस्टेंस डियो ही अज विलॉसिटी की बाद करें तो विलॉश्टी देखें यहां पे दी ओँए टू इन्टु 2.1 इन्टू 108 मिटर पर सेकेंड है कि किपने दूरी कितने सेकेंड मेंता है कर तो सब से पहले मिटर में करने कियोंकि और क्याव थिक रहा है तो उसमें 10 की पावर 3 से अगर हम मल्टिप्लाई कर दे तो हमारा जो किलोमीटर में कनवर्ट हो जा रहा है हमें फ्रोपागेशन दिले का पता है कि हमें फर्मूला पता है कि D upon V होता है तो जब अगर D upon V होता है तो हमें यहां पर क्या दिख रहा है कि 2.1 इंटू 10 की पावर 3 जो कि डिस्टेंस हो गया और 2.1 इंटू 10 की पावर 8 मीटर अपान सेकेंड तो यह सेकेंड है वो उपर चला जाएगा सिंपल अब 2.1 इंटू 10 की पावर 8 नीचे और 2.1 इंटू 10 की पावर 3 उपर यह इससे कट जाएगा 10 की पावर 8 जो है वो उपर जाके माइनस 10 की पावर 5 हो जाएगा अमने 10 की पावर 8 हो जाएगा प्लस और माइनस का जब कर्फुजन होगा तो क्या आ जाएगा टीपी 10 की पावर माइनस 5 सेकंड होगा दोस्तों तो जैसा कि यहां पे लिखा हुए answer not considered in minus मैंने बता है ताइम आपको minus में नहीं होना चाहिए वो हमेसा positive में होना चाहिए ठीक है तो हम क्या करेंगे पहले milli और micro में convert करेंगे तो अगर हम 10 की पावर 5 को millisecond में convert करते हैं तो 10 की पावर 3 से multiply करते हैं millisecond में convert करने की लेकिन अगर हम millisecond में convert करने कि कोछिस कर रहा है तब हम देख रहा है कि हमारा answer – des istis से सब्सब्स में नहीं हो रहा है तो हम milli को छोड़ देंगे फिर हम direct 10 की पावर 5 को सब्सक्राइब करेंगे और जब माइक्रो सेकेंड में करेंगे तो मतलब क्या 10 की पावर 6 से हम उसको मुल्टिप्लाइब करेंगे तब हमारा क्या आंसर आएगा 10 माइक्रो सेकेंड जोकि करेक्ट एंसर माना जाएगा क्योंकि नहीं को माइनेस में तो कंसीडर कर भी सकते हैं लेकिन माइनस में एक दम नहीं करेंगे इसलिए हम इसको माइक्रो में कंवर्ट करके हमने इसको क्या बना दिया 10 थी पावर 10 करके देखिए अगर माइक्रो में करने से अगर वह पॉजिटी हो जाता है तो फिर मतलब कि आपका आंसर सही है यानि कि 10 माइक्रो सेकेंड वह आंसर होगा तो और बाकी मैंने आपको बताया कि क्विंग डिले और प्रोपागेशन डिले जो है आपका जीरो होता है तो उसके प्रोपागेशन और ट्रांस्मेशन दोनों निकालना पड़ेगा और दोनों को एड़ करना पड़ेगा तब आपको प्रोपागेशन डिले होगा और टूटल डिले होगा पर केवल प्रोपागेशन या ट्रांस्मेशन डिले पूछ रहा है तो आपको उस फॉर्मूली के त को निकालना होगा तो होप सो दोस्तों आपको आज का लेक्च्चर समझ में आया होगा